कि आज मैं आपको जट-पट बनने वाली वेशन की सबची की रेशिपी बता रही है यह मैंने एक बेशन लिया है उसमें मैंने थोड़ा सहलदी डाला है थोड़ी से लाल मिर्च पॉडरे डाल रहे हैं इसमें मैं थोड़ी से हींग डालूंगे कि थोड़ा सा जीरा बाउडर डाला है उसके बाद में थोड़ा सा नमक आड़ करें तो इसमें थोड़ा सा ओइल यूस किया है थोड़ा सा खानी वाला सोड़ा डाला है इस सब इसमें आड़ा अग्चे एसमें दोड़ा तुमटी दाल है और इसका घोल वनाऊंगे दोसे के आगगों के जासे ही इसका एक ख़ोल बना लेना ह। अच्छे से फेट लेना है ताकि उसमें कोई लबस ना रहे है और अच्छे मसाल और बेशन अच्छे से मिक्स हो जाएं उसके बाद में इधर लिया है उसमें थोड़ा सा ओएल ड़ालों ही है तवा हमारा धर हो कि और अच्छे से उसमें ओमाते होगे मिक्स कर देना है मिला देने आए ताकि चारो तरब ऑल लग जाए कि अ इसके बाद में इसमें बेशन के गोल को डाल दूंगी सारे बेशन के गोल को मैं इसमें डालूंगी तो अच्छोड़ा मोटा चीलबना लूंगी अब इससे मैं चारो तरफ से वाइल से मिला दूँगी ताकि हर तरफ से इसके साइड में वाइल लग जाए उसके बाद मैं इसे ढग दूँगे पांच मिनट मैं इसे ढग के पकाऊंगी अब देखिए यह इस तरफ पके रेडी हुआ है मैं इसे पलट रही हूँ यह देखिए एक तरफ यह अच्छे से पके हैं तुसरी तरफ में इसे पांच मिनट के लिए डग के पकाऊंगी ताकि अच्छे से पक जाए और यह रहा हमारा कुछ मशाला मैंने लिए दनिया पाउडर लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर जीरा और गोल मिर्च थोड़ा सा अद्रक का टुकड़ा थोड़ा दालचीनी और दो इलाइची थोड़ा सा लहसं की कलियां थोड़ा सरसो के दाने और इन सभी मसालों को मैं अच्छे से मिक्सी जार में डालके फाइन पेस्ट बना लोंगी यह पेस्ट हमारा रेड़ी है इधर ह देखिए यह दूनों तरब से अच्छे से पग गया है इधर मैंने कड़ाई में ऑईल डाला है और उसमें मैं तो टीश्पून राई डालूंगे राई जब हमारा अच्छे से चटक जाएगा इसके बाद उसमें मैं सारे मसालों को एड़ करूंगे राई हमारा चटक रहा है इधर हमारा चीला भी रेड़ी हो रहा है जी राई मेरा पूरी अच्छे तरह से चटक क्या है इसके बाद मैं इसमें पीसे में मसाले अड़ कर रहे हैं मैं अच्छे तरह मसाले को इसमें ऑईल की मुक्के सार मिक्स करूंगे मैंने मिक्सी की जार में थोड़ा पानी डाल के उसे अच्छे से दो के उसके मसाले भी उसमें डाले थे अब सब्सक्राइब के मैं थोड़ी देर पपने दिरियों अधर मैंने चीले कर छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर दोंगी यह बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनने वाली सबजी है मुझे नहीं लगता कि अभी कहीं और आपको देखने में लाओ आप इसे जरूर ट्राइब करें देखें इसमें बहुत सारे जाली बन गई है और यह बहुत ही स्पंजी हुआ है आप इसे जब ग्रेवी में डालेंगे तो यह बहुत ही सॉप्ट बनके रिडी होगा अब देख रहें इसके सारे जाली इसमें को दिख रहा होगा ग्रेवी इसके अंदर तक जाएगा और इसका टीस्ट और बढ़ाएगा इधर देखें मसाले भूल रहा है मैं एक चीज बोलना चाहूंगी कि सरसू के मसालों को बहुत जादा नहीं भूलना चाहिए क्योंकि बहुत जादा यदि सरसू के मसालों को अब भूनेंगी तो वह तीता हो जाता है उसमें एक कड़वापन आ जाता है जरसू का तो इसलिए से बहुत ज्यादा ना भूने और इसे इन सारे मसालों को आप ग्रेवी के साथ पकाए ऐसे मैंने मैं इसमें पानी आड़ करूँ रही क्योंकि यह सबजी का जो ग्रेवी है वो थोड़ा पतली होगी अब पतली ग् इसे क्या है मैं आपको दिखा रही है यह कितना थिक होगा यह देखिए स्टाइब का इस तरह से इस खोल को बना के रखना है और इसे मैं धब तूंगी ड़क कि मैं इसे पांच मिनिट तक अच्छी से बॉल होने दूंगे मसाले को पानी के साथ ही पपने दूंगे तो आप देख रहे हैं यह ना भूनने में बहुत ज्यादा प्रोसेस लगा और ना हमारा चीला बनाने में उतना बहुत ज्यादा प्रोसेस है तो यह इजी वे में और बहुत ही टेस्टी बनी हुए सब्जी है एक बार ज़रू ट्राइब करें मैं हमीशा आपको यह बोलती कि आप सबसे यह बोलती हुए क्योंकि जब तक आप ट्राइब नहीं करेंगे आपको कैसे बता चलेगा कि यह रेसीपी कैसी है इसलिए आप जरू ट्राइब करें अब मैं इसमें नमक डालूंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर दोंगे मैंने भी सर्फ की चीले में भी नमक डाला था तो आप देखके फिर इस नमक बाद में चपके फिर यदी कम हो तो जादा और डाल सकते हैं अब यह रेडी हो गया है पूरी तरह से अब मैं से सर्फ करूंगी यह दिखिए बनने के बाद यह कुछी इस तरह से हैं साइद आपको दिख रहा होगा यह क्यूब जू है वो काफी हलकी बनी है झाल झाल